Hello everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल में। आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल बेहतरीन एक नंबर फैंटास्टिक एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सकें। सो लास्ट क्लास मतलब कि डे बिफोर यस्टरडे हम लोगों ने डे बिफोर यस्टरडे हम लोगों ने क्या पढ़ा था, क्या आप लोगों को कुछ याद है? अगर याद नहीं है तो मैं आपको एक क्विक सा रिवीजन देती हूँ कि हम लोगों ने क्या पढ़ा था। हम लोगों ने पढ़ा था डाइटम्स के बारे में। हमने किस चीज़ के बारे में पढ़ा था? डाइटम्स के बारे में पढ़ा था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि डाइटम्स जो होते हैं वो कैसे होते हैं, उनका रिप्रोडक्शन कैसा होता है, वो टिफिन बॉक्स जैसे होते हैं, एसेक्सुअली वो कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं, वो ट्रांसपेरेंट होते हैं, उनका ऊपर का जो ज़्यादातर ट्रांसपेरेंट होते हैं, उनके ऊपर की जो लेयर होती है वो सिलिका की बनी होती है, जम जाते धीरे धीरे, जमते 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 वो पूरा डाई एटोमेशियस अर्थ बना लेते। इवन हम लोग एक दिन भी सेलिब्रेट करते हैं डाइटम्स के लिए। आई बात समझ में? सो we have, मतलब कह सकती हूँ कि we have so many type of diversity found into the earth. We have completed the number one, क्या कह सकते हैं, number one type of protista which is the this diatoms which is chrysophytes. ठीक है, आई बात समझ में? अच्छा, कहीं पर uh, जो है तो बहुत सारे लोगों को अलग अलग प्रकार के भी क्लासिफिकेशन मिलेंगे, पर मैं एक चीज आपको बहुत अच्छे से क्लियर कर दूं कि आपको प्रोटिस्टा में uh, सबसे पहला जो पार्ट पढ़ना है वो डाइटम ही है। कोई कुछ भी बोलता रहे, इससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। ठीक है, चलो उसके बाद आज जो है अपन लोग क्या पढ़ेंगे, आज अपन लोग पढ़ेंगे Dinoflagellates के बारे में। ठीक है, सो ये भी एक प्रकार का प्रोटिस्टा ही होता है, थोड़ा सा इनके आकार प्रकार में, काम करने के तरीके में अलग है। वो आकार प्रकार और काम करने का तरीका क्या है वो आज हम लोग जानेंगे। ठीक है, अब मेरी बात को ध्यान से समझिएगा। इनका नाम Dinoflagellates इसलिए है क्योंकि इनमें बहुत ही अलग प्रकार के फ्लैजिला पाए जाते हैं। आई बात समझ में? फ्लैजिला मैंने आपको पहले ही पढ़ाया था कि फ्लैजिला जो होते हैं वो अपने लोकोमोटरी ऑर्गन की तरह बिहेव करते हैं। कौन से प्रोटीन से बने होते हैं बताइए मुझे? फ्लैजिला जो होते हैं वो नाइन प्लस टू अरेंजमेंट के होते हैं। ये नाइन प्लस टू अरेंजमेंट्स को हम लोग कहते हैं माइक्रोट्यूब्यूल, जिसमें दो सेंटर पर होता है और नौ उसके चारों तरफ होते हैं। उसके बाद जो फ्लैजिला होता है वो कौन से प्रोटीन का होता है? अगर मैंने नहीं बताया तो मैं बता रही हूं कि अगर फ्लैजिला है तो फ्लैजिला के पास एक स्पेसिफिक टाइप का प्रोटीन होता है which is called as flagellin. क्या कहलाता है वो? फ्लैजिलिन। तो आज आपको डाइनोफ्लैजिलेट मैं इसलिए पढ़ा रही हूं क्योंकि इनमें एक बहुत ही बेहतरीन प्रॉपर्टी होती है चमकने की।
आई बात समझ में कि इनमें एक बहुत ही बेहतरीन प्रॉपर्टी होती है चमकने की, साथ में इसे कहते हैं flagellates because they have very unique arrangement of the flagella. So let's start. आज अपन को क्या पढ़ना है, जो डाइनोफ्लैजिलेट होते हैं they are of different types of colours. Okay, ये अलग-अलग कलर्स के होते हैं क्योंकि इनमें अलग-अलग प्रकार के क्या पाया जाता है भाई, कलर किस चीज से आता है, कलर आता है पिगमेंट से। So they have different different types of colour so that the dinoflagellate exhibit different types of body. Okay, so dinoflagellate are golden brown photosynthetic protista. It may, मैंने आपको बोला कि गोल्डन ब्राउन हो सकते हैं पर इनके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कलर्स होते हैं। Look at this, it is looking like a red colour. So there are different types of colours of the dinoflagellate. So we are not, uh, restricted to only one colour that it is the brown और, uh, this colour, but मैं आपको बता रही हूँ कि इनके अलग-अलग प्रकार के कलर्स होते हैं, ये चीज अपने को याद रखना है, ठीक है। ये जिस क्लास में आते हैं, ठीक है, because we are talking about the kingdom Protista, so kingdom Protista have different different types of classes. So dinoflagellate जिस क्लास में आते हैं प्यारे बच्चे, उनको हम कहते हैं पायरोफाइटा। क्या कहते हैं हम लोग उसको? पायरोफाइटा, और it is called as Dinophyceae, okay, which is called as Dinophyceae, okay. Generally dinoflagellates जो होते हैं वो जनरली जमीन के नीचे पाए जाते हैं। इवन अगर आप मराइन वर्ल्ड की बात करें और अगर आपने कभी अंडर वाटर डाइविंग की होगी तो आपको बड़े ही अलग-अलग प्रकार के जो है जीव जंतु पेड़ पौधे दिखाई देते हैं। And one of the, uh, contribution is by the dinoflagellate, ठीक है। तो they, they, they are mainly marine, ये समंदर में रहते हैं, पर कुछ कुछ इसके फ्रेश वाटर फॉर्म भी हैं, पर मेनली ये कहाँ है? आपके मराइन में, ठीक है, मतलब समंदर में रहते हैं। ये अच्छा, मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले क्या बोला था कि जरूरी नहीं है कि ये ब्राउन गोल्डन येलो ही हो, they may exhibit the different types of color, okay, it may be red, yellow, green, brown or blue. जो आपके बाजू में लगा it is bluish and brownish, okay. So इनके different different type के कलर हो सकते हैं, like red, yellow, green, brown and blue, ठीक है। डिपेंड कर रहा है कि कौन सा पिगमेंट उसके पास होता है। जैसे इंसानों में भी यही होता है ना भाई, इंसान तो सब एक ही प्रकार के होते हैं, पर depending on the melanocyte cells and the melanin pigment कि आपका कलर कितना गोरा और कितना काला होगा, ठीक है। तो अगली बार किसी को जो है तो ये बोलना कि तुम्हारा कलर डल है, तुम्हारा कलर फेयर है, so please, uh, remember into your mind, याद करिए कि एक्चुअली इसके बॉडी में मेलानोसाइट जो सेल है वो ज्यादा है और वो मेलानिन प्रोडक्शन ज्यादा करती है। सो, जिसका भी कलर ज्यादा फेयर है, मेलानोसाइट कम है, बट अल्टीमेटली वो सब क्या है, अल्टीमेटली वो सब इंसान है। वैसे ही जो डाइनोफ्लैजिलेट होते हैं, डाइनोफ्लैजिलेट में जो पिगमेंट पाया जाता है वो different different, they have phycobilins, xanthophylls, ठीक है। तो इनके में red, yellow, blue, blue, green ये सब हो सकते हैं, डिपेंड करता है कि कौन से प्रकार का पिगमेंट है।
अगली बात जब हम लोग करने वाले हैं वो उनके और ज्यादा कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। चलिए आइए देखें क्या होता है। They are unicellular. देखिए एक चीज मैं आपको बहुत अच्छे से क्लियर कर दूं प्यारे बच्चों कि जो प्रोटिस्टा होते हैं, क्या होते हैं? प्रोटिस्टा होते हैं, जनरली दे आर यूनिसेलुलर। कैसे होते हैं ये? यूनिसेलुलर होते हैं, सिंगल सेल स्ट्रक्चर होता है, देखने में इतना बड़ा दिखेगा और maybe they showing the aggregation of the cells, so they look like a big organism or big plant or big plant नहीं, big organism, but they are not very big, okay? They are very, uh, unicellular, ठीक है, they are very small, छोटा, ठीक है, but they are motile, ठीक है, ये चल सकते हैं। They are biflagellates. Generally <clears throat> मैं आपको बताऊं कि, uh, let me tell you some examples of the bacteria like Campylobacter. They have, uh, polar flagella, they have both, both end, they, they have both ends of flagella, ठीक है, तो इनके पास फ्लैजिला होते हैं। पर बात आपको एक चीज मैं और क्लियर करूं कि सबके पास एक फ्लैजिला होता है तो इसमें कोई बहुत ज्यादा यूनिक बात नहीं है, पर अगर किसी ऑर्गेनिज्म के पास दो फ्लैजिला हो तो ये एक यूनिक बात है। और यूनिक बात सबसे ज्यादा पता है क्या है कि दो फ्लैजिला हो तो भी चलेगा, पर इनका अरेंजमेंट बड़ा यूनिक है, इसीलिए इस, अ, जो ग्रुप है आपका, अ, प्रोटिस्टा में ये वाली आपको क्लास पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। चलो नाउ नेक्स्ट थिंग कि गोल्डन ब्राउन फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्ट कहलाते हैं। जनरली ये गोल्डन ब्राउन में दिखते हैं, कुछ जो है वो नहीं चल सकते, ठीक है। ये अमीबॉइड शेप के हो सकते हैं, पाल्मेलॉइड शेप के हो सकते हैं, इट इज लाइक दिस, मतलब नाशपाती जैसे, और ये फिलामेंटस आकार के भी हो सकते हैं, ठीक है। सो अगर हम किसी के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले उसका शेप, साइज, इन्हीं के बारे में बात की जाती है, ठीक है। मैंने आपको पहले ही बताया कि ये कुछ फ्रेश वाटर हो सकते हैं और कुछ मराइन वाटर हो सकते हैं, ठीक है। The body is enclosed by the rigid cord called as theca lorica. अच्छा, मैं एक चीज आपको और बता दूं कि कहीं पर भी हम लोग बात कर रहे हैं थीका इंटरना, थीका एक्सटर्ना, किसी भी प्रकार की बात अगर हम लोग कर रहे हैं कवरिंग की, किसी की बात कर रहे हैं प्यारे बच्चों कवरिंग की। So if I am talking about the theca, किसके बारे बात, किसके बारे में बात कर रही हूं मैं? Theca. So theca is the covering. Theca is what? Theca is the covering and it is also called as lorica in the case of dinoflagellate. हर जगह इसको लॉरिका आप नहीं कह सकते, ठीक है। So theca is the covering. Even मैं आपको बताऊं कि ह्यूमन ओवरी में भी थीका का एक्सप्लेनेशन है, ह्यूमन ओवरी में भी हमको थीका के बारे में पढ़ना है, पर वहां पर भी ये लेयर की तरह ही बिहेव करेगी। तो कहीं पर भी अगर आप थीका पढ़ रहे हैं बेटा तो हमेशा ये चीज याद करिए, रही, रखिए कि theca is the covering. So they have the rigid covering called as theca और इट इज कॉल्ड एज लॉरिका, ठीक है। नाउ अभी मैंने आपको बताया फ्लैजिला, जो यहाँ पर पढ़ने का रट, रटना तो नहीं है, रटना, रटना है ही नहीं, ठीक है। तो जो भी पढ़ने का विषय है वो एक्चुअली फ्लैजिलर अरेंजमेंट ही है। सो दे हैव हेटेरोकॉन्ट, ठीक है, दे हैव हेटेरोकॉन्ट। हेटेरोकॉन्ट का मतलब ये होता है कि they have flagella but they are in, they are found in the different arrangement, ठीक है। सो दे हैव टू, डिफरेंट अरेंजमेंट वाले flagella. Number one is the longitudinal. एक तो लंबा लंबा, जैसे कि अगर मैं बॉडी बना दूं, ठीक है, तो एक तो क्या बनेगा, एक तो अपना ऐसा ही बनेगा लंबा लंबा, ठीक है, which is called as one flagella is a longitudinal, ऐसे लंबा लंबा जाएगा। बट दूसरा फ्लैजिला जो है वो कैसा जाएगा, ट्रांसवर्स, मतलब कि इस प्रकार का, ठीक है। So they have different arrangement वाले flagella. Number one is a longitudinal flagella जो कि लंबे लंबे टाइप ऐसे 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 जाते हैं, and number two is the transverse flagella, ठीक है, और दोनों एक दूसरे के राइट एंगल में होते हैं। देखो, ठीक है, दोनों एक दूसरे के राइट एंगल में होते हैं। आप चाहें तो किसी भी डायनोफ्लैजिलेट का इंटरनल स्ट्रक्चर, माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर जो मन करे वो देखो, पर तुम एक चीज देखोगे कि दोनों फ्लैजिला जो इसके अंदर पाए जा रहे हैं बेटा वो राइट एंगल अरेंजमेंट में पाए जाते हैं, ठीक है, इसमें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये इनको स्पिनिंग मूवमेंट देते हैं। क्या देते हैं इनको? स्पिनिंग मूवमेंट। स्पिन आपने कभी देखा स्पिन किसी को करा है ऐसे, ठीक है, तो ये इनको स्पिनिंग मूवमेंट देने का काम करते हैं। नॉर्मली अगर आपके पास लॉन्गिट्यूडनल फ्लैजिला है तो ये आपको ऐसा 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 चलवाएगा। मतलब मैडम आप भी ऐसे ही चल रही हैं, कोई बात नहीं, तो आपको ऐसा ऐसा चलाएगा। But if I am talking about the spinning flagella it is like that. तो ये इनको ऐसा चलवाने स्पिनिंग मूवमेंट में मदद करता है, ठीक है। नाउ इसे हम इसीलिए इन प्रोटिस्टा को हम लोग विर्लिंग प्रोटिस्टा भी या विर्लिंग विप्स कहते हैं। तो विर्लिंग विप्स मतलब समझे आप, कभी आपने किसी को चाबुक मारते देखा होगा, मारना नहीं है, शिक्षा नहीं दे रहे हैं आपको, तो कभी भी वो जब चाबुक को ऐसा करता है तो आपने उसको देखा ऐसा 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 ऐसा, ठीक है। तो जब उस चाबुक को ऐसा करता है तो हमेशा चाबुक ऐसा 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 चलता है, ऐसा ऐसा और ऐसा ऐसा चलने में दोनों में फर्क है, ठीक है। तो इसको कहते हैं विर्लिंग विप्स, ठीक है। तो ऐसा ऐसा चलने का काम ये दोनों फ्लैजिला करवाते हैं, ठीक है। Most of the species brown, green, yellow chromatotrophs होते हैं इनके पास। They have special types of cell which have different types of pigment which shows the different type of color in the dinoflagellates, ठीक है। तो इनके पास कौन-कौन से कलर वाली सेल्स होती है भैया? ब्राउन होती है, ग्रीन वाली होती है, येलो वाली होती है। इनको आप क्या कहते हैं? क्रोमोटॉप्स, ठीक है, या क्रोमेटॉप्स कहते हैं, ओके। इनके पास इन सेल्स में होता क्या है? क्लोरोफिल ए होता है, क्लोरोफिल सी होता है, ठीक है, क्लोरोफिल बीटा कैरोटीन होता है। तो क्लोरोफिल ए से हमको कौन सा कलर मिलता है बेटा? हमें मिलता है ब्राउन कलर। क्लोरोफिल सी से कौन सा कलर मिलता है? हमें मिलता है ग्रीन कलर। और बीटा कैरोटीन, फाइकोबिलिन, इनसे कौन सा कलर मिलता है? येलो कलर, ठीक है। और अल्फा कैरोटीन, जंथोफिल, इनसे ऑरेंजिश कलर मिलता है, ठीक है। सो बेसिकली बात करने वाली ये है कि they have chromotopes which contain different types of colour. So जिसके पास भी जो सेल ज्यादा होगी वो डायनोफ्लैजिलेट वो वाला कलर शो करेगा, ठीक है।
अच्छा, प्रोटिस्टा है, आपने प्रोटिस्टा में इतने प्रकार के क्या पढ़े हैं, रिजर्व फूड मटेरियल। आई बात समझ में? प्रोटिस्टा में you studied so many types of the reserve food. पढ़ा है आप लोगों ने कि नहीं पढ़ा है? आप लोगों ने को वॉलिटीन ग्रैन्यूल्स पढ़ाया गया, आपको पॉलीहेड्रल ग्रैन्यूल्स पढ़ाया गया, आपको स्टार्च स्टोर करने वाले ग्रैन्यूल्स पढ़ाए गए, आपको अलग-अलग प्रकार के ग्रैन्यूल प्रोटिस्टा में इसलिए पढ़ाए गए ताकि हमेशा ये चीज याद रखिए कि आप थोड़े बहुत कैरेक्टर उस किंगडम के ऑर्गेनिज्म में बदल सकते हैं, पर अल्टीमेटली बेसिक कैरेक्टर सबका वही रहता है। तो प्रोटिस्टा के का जो बेसिक कैरेक्टर मैंने आपको पढ़ा दिया था डायटम में, डायनोफ्लैजिलेट में, यूग्लिनॉइड्स में, स्लाइम मोल्ड में, एवरीवेयर इट विल सेम, थोड़े बहुत चेंजेस आपको देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। तो इनका जो रिजर्व फूड मटेरियल है वो क्या है? इनका रिजर्व फूड मटेरियल है कार्बोहाइड्रेट्स एंड द ऑयल, ठीक है। नाउ अब मैं आगे की बात करूं, ध्यान से समझिए, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आइए मैं आपको ये वाला डायग्राम समझाती हूँ। देखिए क्या है, ये एक डायनोफ्लैजिलेट का डायग्राम है, इधर देखते हैं पर लोग, ठीक है। देखिए ये डायनोफ्लैजिलेट का डायग्राम है ये। Okay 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 okay, this Gymnodium जो है आ, आ, इसका एग्जाम्पल का नाम है। क्या है देखिए, इसका शेप आप अगर देखेंगे तो थोड़ा सा स्टार शेप का दिख रहा है, तो अपना इस, इस इनका कोई स्पेशल बहुत ज्यादा कोई शेप नहीं होता, हाँ थोड़ा फिलामेंटस और गोल हो सकता है। आप देखिए कि इनके पास स्टार्च इंक्लूजन बॉडीज है। स्टार्च इंक्लूजन बॉडीज जो हैं वो क्या स्टोर करती हैं? स्टार्च इंक्लूजन बॉडी प्यारे बच्चों स्टोर करती हैं शुगर को, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। Starch is what? Starch is the complex sugar, isn't it? Gymnodium का एग्जांपल है ये। सो स्टार्च क्या स्टोर करता है? Starch is what? Starch is a complex sugar, so they have inclusion which store the starch, ठीक है। नाउ मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था भी कि जो आपके डायनोफ्लैजिलेट्स होते हैं, ये डायनोफ्लैजिलेट्स जो होते हैं स्टार्च और ऑयल को ही स्टोर करते हैं। So they have both the bodies called as starch inclusion bodies and oil inclusion body. Inclusion का मतलब होता है कोई चीज वो स्टोर करती है और शरीर के अंदर रहती है। तो इसे इन दोनों इंक्लूजन बॉडीज का काम है, एक का कार्बोहाइड्रेट को स्टोर करना और एक का ऑयल को स्टोर करना, ठीक है। अब अगर हम मैं डायग्राम में आगे की ओर देखूं, ठीक है, आ जाइए इधर, इधर देखिए, ठीक है, डायग्राम ये थोड़ा सा और आपको क्लियर कर देगा क्या है ये। देखिए बॉडी को बेसिकली हम तीन हिस्सों में डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। बॉडी को बेसिकली हम तीन हिस्सों में डिवाइड कर रहे हैं। एक है एपेक्स का हिस्सा, ठीक है, एक है बीच का हिस्सा और एक है लोअर हिस्सा, ठीक है। So we have to divide और वी विल डिवाइड और We always divide the body into the three parts of what dinoflagellate. पहला होता है बच्चों ऊपर वाला पार्ट, दूसरा होता है बीच वाला पार्ट और तीसरा होता है नीचे वाला पार्ट। ठीक है, समझी गई? कोई टेंशन वेंशन तो नहीं ना? आगे बात समझेंगे हम लोग। उसके बाद इनकी जो बॉडी होती है वो छोटे छोटे ऐसे ऐसे छन्ने जैसा दिखाई आपको दे, देगा इनकी पूरी बॉडी में। इनकी पूरी बॉडी जो होती है वो छोटे छोटे हिस्सों में या छोटे छोटे ऐसे जाल जैसे, जैसे वो कि मैंने ऐसा बनाया, ठीक है, तो अगर मैंने ऐसा बनाया इनका डायग्राम तो इनकी पूरी बॉडी में आपको इस प्रकार के स्ट्रक्चर आपको दिखाई देंगे। और ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहे हैं बच्चों, ये पता है आपको क्या कहलाते हैं? इन्हें आप कहते हैं प्लेट्स। क्या कहते हैं? प्लेट्स। और जिस लाइनिंग से ये डिवाइड हो रहे हैं उन्हें आप कहते हैं सूचर्स। ठीक है, क्या कहते हैं आप लोग इसके? सूचर। सूचर समझते हैं आप? कभी आपको कोई पीछे से धकेल दे, आपका सर मूड़ पैर फट जाए तो तुम क्या करवाते हो मैडम? टाके लगवाते हैं, स्टिचेस। उन स्टिचेस को हम लोग सूचर्स कहते हैं। बॉडी के, के अगर अगर बहुत सारे हिस्से हैं, हिस्से तो नहीं है पर फिर भी अगर बॉडी बहुत सारे पार्ट्स में डिवाइडेड है तो ये जो सूचर्स होते हैं इनको आप अटैचमेंट पार्ट कहते हैं और वो इन सबको जोड़ने का काम करती है। मेरी बात समझे आप? जैसे फटी हुई स्किन को टाके जोड़ने का काम करते हैं, वैसे इन प्लेट्स को जोड़ने का काम सूचर्स का होता है। ठीक है, आई बात समझ में? अब इनका जो नंबर और अरेंजमेंट रहता है उसको आप कहते हैं टेब्यूलेशन। टेब्यूलेशन कहते हैं इसको अपन, ठीक है, कितने नंबर में कैसा अरेंजमेंट है। ओके, नाउ अगर मैं आपको बात करूं थीका, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको थीका में क्या बताया था? अरे बोलो ना, थीका में मैंने आपको क्या बताया था? Theca is the covering of dinoflagellate. Okay, theca is the covering of the dinoflagellate, जिसमें ऊपर का जो हिस्सा है, जो एपिकल हिस्सा है, जो चोटी का हिस्सा है, उसको जो कवर करता है उसे हम कहते हैं एपीथीका। क्या कहते हैं? एपीथीका। और जो नीचे वाले हिस्से को कवर करता है उसे हम कहते हैं हाइपोथीका। ठीक है, अपर मतलब एपिकल और ये ऐसा वाला हिस्सा मतलब ये ऊपर वाला पार्ट और ये नीचे वाला पार्ट हमने कहाँ पढ़ा था? डायटम्स में पढ़ा था। ठीक है, इनका जो ऊपर का जो हिस्सा कवर करती है उसे आप कहते हैं एपीथीका, जो नीचे का हिस्सा कवर करती है उसे हम कहते हैं हाइपोथीका। और सेंट्रल को आप कहते हैं सिंगुलम। ठीक है, सिंगुलम से निकलता है फ्लैजिला। अब अगर आप किसी फ्लैजिला को देखेंगे तो ये पीछे का व्यू है तो आपको फ्लैजिला पीछे वाला नहीं दिखेगा, मतलब जो एक्चुअली फ्लैज अगर आप सामने से देखते हैं तो ऐसा फ्लैजिला दिखता है और एक ऐसा दिखता है, तो पीछे पलट दिया तो आपको पीछे वाला फ्लैजिला अब नहीं दिखेगा इसके जो बैक साइड पे है। ठीक है, आपको सिर्फ एक साइड का फ्लैजिला दिखेगा। If you see the flagella arrangement, let me highlight this with the red colour. एक है ये फ्लैजिला और इसके राइट एंगल में ये देखिए दूसरा फ्लैजिला आपको दिख रहा है। मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया कि हमेशा जो फ्लैजिला होंगे वो राइट एंगल में ही पाए जाएंगे and it is a main character of the dinoflagellate. So कभी भी घबराना इतराना मत। ये है स्ट्रक्चर ऑफ द डायनोफ्लैजिलेट कि इनकी बॉडी तीन भागों में डिवाइड रहती है। इनके ऊपर वाली बॉडी का जो कवर रहता है उसको एपीथीका कहते हैं, नीचे वाली बॉडी का जो कवर रहता है उसको हाइपोथीका कहते हैं। यहां से जो बीच, दोनों के बीच का पार्ट है उससे फ्लैजिला निकलता है। फ्लैजिला जो होता है दोनों फ्लैजिला राइट एंगल में होते हैं, एक ऐसा निकलता है और एक ऐसा निकलता है, ठीक है। तो ये this is the structure of what, this is the structure of the dinoflagellate, ठीक है। नाउ लेट्स टॉक अबाउट, ठीक है, नाउ देखिए न्यूक्लियस की बात करें हम लोग, ध्यान, स्टार्च इंक्लूजन मैंने आपको समझाया, ऑयल इंक्लूजन समझाया मेरे को। सिंगुलम क्या होता है, it is a connecting part of upper and lower हिस्सा, या एपी क्या कहते हैं ऊपर वाला हिस्सा एपीथीका जो कवर कर रहा है और हाइपोथीका जो कवर कर रहा है, उन दोनों के बीच का पार्ट, ठीक है। नाउ ठीक है, ध्यान समझिए, न्यूक्लियस सेंट्रली प्लेस्ड और बड़ा होता है। सल्कस मैंने आपको बताया क्या होता है, क्रोमेटोफोर जो कि कलर को स्टोर करता है। इस स्ट्रक्चर में आप ये देख रहे हैं कि जो कलर स्टोर हो रहा है, मेरी बात को समझिए, सुनिए क्या बोल रही हूं मैं। इस स्ट्रक्चर में आपको ये समझ में आ रहा है कि जो कलर है बच्चों, क्या है, जो कलर है बेसिकली वो कलर क्या जो है वो कैसा दिखाई दे रहा है, ग्रीन। मतलब मैंने आपको क्या बताया अभी थोड़ी देर पहले कि जो ग्रीन कलर स्टोर करता है वो होता है क्रोमोफोर सी, ठीक है। क्या होता है, chromo, chlorophyll C. So chlorophyll C give you, gives you the green colour, ठीक है। तो डायनोफ्लैजिलेट ये ग्रीन कलर स्टोर कर रहा है। नाउ तो अब मैं बात कर रही हूं न्यूक्लियस की, किसकी बात कर रही हूं, न्यूक्लियस की। न्यूक्लियस जो है अभी मैंने आपको बताया कि न्यूक्लियस इनका बड़ा होता है बच्चों। न्यूक्लियस कैसा होता है, न्यूक्लियस बड़ा होता है, ठीक है। न्यूक्लियस कैसा होता है, बड़ा होता है। पीछे जाओ देख लो, न्यूक्लियस कैसा होता है आपका, बड़ा होता है। न्यूक्लियस जो होता है उसका साइज भी बड़ा होता है। इनमें जो क्रोमोसोम पाए जाते हैं वो कंडेंस्ड होते हैं इवन इन द इंटरफेस, ठीक है। इंटरफेस जो होता है it is a part of the cell division, जिसमें बॉडी को या सेल को डिवीजन के लिए तैयार करवाया जाता है। जब हम किसी सेल को डिवीजन के लिए तैयार करवाते हैं ना बच्चों, तो उसके क्रोमोसोम को we have to prepare it for the replication और द डिवीजन। बट फिर भी इनके सेल डिवाइड होने के समय भी इनके जो क्रोमोसोम रहते हैं वो कैसे रहते हैं, चिपके हुए रहते हैं, कंडेंस्ड रहते हैं, मोटे मोटे रहते हैं। So they have very condensed chromosome, okay? So they have very condensed chromosome. Chromosome आपको ये याद रखना है, ठीक है। कहाँ गए, हाँ ये तो इवन इंटरफेज में भी, interphase is what, interphase is कि जहां पर आपने क्या करना है, सेल डिवीजन करना है, जहां पर आपने क्या करना है, सेल डिवीजन करना है और सेल को प्रिपेयर करना है कि अब हमें उसे डिवाइड करना है। उस समय पर न्यूक्लियस जो कंडेंस्ड है, फंसा हुआ है, जाल जैसा है, उसे अलग करो ना, नहीं तो कैसे सब इतने जाल को आप सेपरेट कर पाओगे। पर यहां पर भी तैयारी की इंटरफेस की अवस्था में भी हम क्रोमोसोम को कंडेंस्ड ही रख रहे हैं, जबकि हमको उसको अलग करना पड़ता है क्योंकि हमें उसे इक्वल इक्वल दोनों सेल में भेजना होता है, ठीक है।
ओके, नाउ इनके क्रोमोसोम में हिस्टोन एक अलग नहीं होता। अब मैडम अब पहले तो हमें ये बता दो कि ये हिस्टोन क्या होता है। बेटा जो हिस्टोन होता है इसे हम कहते हैं पैकेजिंग प्रोटीन। क्या कहते हैं हम लोग इसको? Packaging protein of the DNA. So if the chromosome have the packaging protein called as histone, मेरी बात को समझो, अगर आपके क्रोमोसोम में पैकेजिंग प्रोटीन हिस्टोन है तो टेंशन नहीं लेना। हिस्टोन जो होता है वो पूरे फैले हुए डीएनए को बढ़िया तरीके से पकड़ के रखता है ताकि आपका जो डीएनए या क्रोमोसोम है वो इधर उधर ना जाए, ठीक है। इनके पास न्यूक्लियर एनवेलप नहीं होता है, आई बात समझ में, ठीक है। Sorry sorry sorry, nuclear envelope और न्यूक्लियोलस, ठीक है, प्रेजेंट दूसरे में नहीं होता, अभी आगे पढ़ेंगे उसके बारे में। सो, इनका न्यूक्लियर एनवेलप और न्यूक्लियोलस, इन दोनों के बारे में पहले मैं आपको एक चीज समझाऊं। जब सेल डिवीजन होने वाला रहता है या हो रहा होता है तो न्यूक्लियर एनवेलप और न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस नहीं होते, पर इवन इनके साथ प्रॉब्लम ये है कि जब सेल डिवीजन हो रहा होता है तो न्यूक्लियर एनवेलप भी होता है और न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस भी होता है, ठीक है, जबकि ऐसा नहीं होता। डिवीजन के समय न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियर एनवेलप तो नहीं होता है और न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस भी नहीं होता, पर यहां पर सेल डिवीजन होने के बाद भी या होते समय भी न्यूक्लियोलस भी होता है और आपका न्यूक्लियर एनवेलप भी होता है, जबकि नॉर्मल सेल डिवीजन में ये प्रोसेस होती ही नहीं है। जैसे ही न्यूक्लियस को आप डिवाइड करेंगे या क्रोमोसोम को डिवाइड करेंगे the nucleus envelope will disappear, it will appear after the cell division, ठीक है, ठीक है, आई बात समझ में। वो तो दूसरी जगह जाकर बनता है, तो ये चीज अपने मतलब दूसरी सेल में जाके बनता है, ओके। इस ऑर्गेनाइजेशन को जिसमें न्यूक्लियर एनवेलप और न्यूक्लियोलस सेल डिवीजन के बाद भी हो, उसे आप कहते हैं मीजोकैरियन। क्या कहते हैं? मीजोकैरियन। कैरियन का मतलब होता है न्यूक्लियस, और इसे डॉग नाम के साइंटिस्ट ने 1966 में खोजा था। ये चीज आपने याद रखना है, ठीक है। So A non-contractile vacuole is called as puschel, ठीक है। It is present near the flagellar base. It may have one or more vesicle, take part in the flotation or osmoregulation. अच्छा, मेरी बात को हमेशा याद रखिए कि नॉर्मली जो Dinoflagellates होते हैं ये पानी में तैर सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल है तो कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल अगर आपके पास कैसा है, कॉन्ट्रेक्शन करने वाला है, मतलब अमीबा की जो सेल बॉडी जो सेल होती है उसमें जो कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल होता है बेटा, ज्यादा पानी भरता है, कॉन्ट्रैक्ट होकर फिर बाहर निकाल देता है, ज्यादा पानी भरता है फिर कॉन्ट्रैक्ट होकर बाहर निकलता है। तो ऐसी अमीबा की बॉडी होती है, पर हर की बॉडी ऐसी नहीं होती है। इनके पास कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल है तो जो आधा ज्यादा पानी भर जाता है वो धीरे धीरे बिना कॉन्ट्रैक्ट किए ही वो बाहर निकालते रहते हैं। इसकी वजह से कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल और सेल में पानी भरा रहता है, वो लाइट हो जाती है और उन्हें फ्लोट करने में ये नॉन कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल मदद करते हैं। आई बात समझ में? ओके, ठीक है। अच्छा, कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल जो होते हैं ये पशल होते हैं। पशल का मतलब ऐसा ऐसा मूव करेंगे, ऐसा, ठीक है, हल्का हल्का ऐसा ऐसा करते रहेंगे, और ये फ्लैजिला के एंड पे प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, ओके। ये जो इनके पास होते हैं वेजाइकल, ठीक है, वेजाइकल जो होते हैं वो हमेशा बॉडी को लाइट बनाने का काम करते हैं। किस क्या काम करते हैं? बॉडी को लाइट बनाने का काम करते हैं। ये जो नॉन कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल और वेजाइकल इनकी बॉडी में प्रेजेंट हो, प्रेजेंट होते हैं। अल्टीमेटली इनका काम प्यारे बच्चों यही है कि ये उन्हें फ्लोट करवाने में मदद करते हैं। किसमें मदद करते हैं? फ्लोट करवाने में मदद करते हैं और ऑस्मो रेगुलेशन में मदद करते हैं। तुम्हें क्या लगता है कि नॉन कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल तो पानी को बाहर नहीं करेगा? अरे करेगा, भले ही उतना एफिशिएंटली ना करे पर पानी को बाहर करेगा। वेजाइकल जो है ये बॉडी को लाइट बनाने का काम करते हैं ताकि बॉडी पानी पे फ्लोट कर सके। So this is something about the dinoflagellate. In the next class I will tell you something more about this. थोड़ा थोड़ा इतना सा बचा है वो मैं नेक्स्ट क्लास में आपको बताऊंगी, तो टेंशन नहीं लेना। तो नेक्स्ट क्लास में और ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको बताऊंगी कि what the is the means of the mesokaryon. Next class में मैंने आपको बताना है the video of the rippling whips और द स्पिनिंग मूवमेंट, ठीक है। और नेक्स्ट क्लास में और भी बहुत सारी चीज़ें बत, बताऊंगी कि डायनोफ्लैजिलेट तुम्हें ऐसा लगता है कि वो अच्छे हो सकते हैं, पर बहुत से डायनोफ्लैजिलेट ऐसे भी हैं जो पॉइजनस होते हैं। नेक्स्ट क्लास में बात करते हैं उसके बारे में। So see you in the next class. घर पे रहिए, सेफ रहिए, मजे करिए, वीडियो देखते रहिए। Thank you so much.